है। राहुल गांधी बड़े विचारशाली।
सापरा साहब से पूछ लेते हैं, आपने कहा कि भाई कोई डर नहीं है, ये, ये राहुल गांधी का कोई व्यक्तिगत प्रॉब्लम नहीं है, कुछ नहीं है, आपने फिर आगे बहुत कुछ कह दिया सापरा साहब, लेकिन फिर ये रिश्ता क्या कहला रहा है अब जो ये हो रहा है, और जिस तरीके से भाई प्रधानमंत्री ने भी कहा, भाई बात तो ठीक है, उन्होंने भी कहा मूर्खों का सरदार, अब लेकिन जो जवाब राहुल गांधी दे रहे हैं, नाम लेकर दे रहे हैं, प्रधानमंत्री कम से कम राहुल गांधी का नाम लेकर तो कोई टिप्पणी नहीं उन्होंने नहीं की थी, राहुल गांधी तो सीधा नाम लेकर बोल रहे हैं जो बोल रहे हैं।
दरअसल सौरभ जी, बात यह है और सच्चाई भी यही है कि राजस्थान के अंदर राज नहीं रिवाज बदलेगा, ये भारतीय जनता पार्टी को भी पता है। जो पिछले पांच वर्षों में कांग्रेस पार्टी की सरकार ने जो वहां पर जनहित के काम किए हैं, जन कल्याण के काम किए हैं, जो कांग्रेस पार्टी का विकास मॉडल है वो हमारा गेम चेंजर होगा, ये भारतीय जनता पार्टी भी जानती है। मैं आपको उदाहरण के तौर पर बताना चाहूंगा, तथ्यों पर बात करना चाहूंगा, इनके जैसे फजूल बातें नहीं करना चाहूंगा। देखिए, इनका जो इनका जो मैनिफेस्टो आया, जो वचन पत्र आया वो क्या था?
जी,
वो वचन पत्र आधा तो कांग्रेस पार्टी की नकल थी और बाकी का वो मिसगाइडेड मिसाइल जैसा था। ये राजस्थान की जनता भी जानती है कि भारतीय जनता पार्टी, ये बीजेपी भारत की झूठी पार्टी, भारत की जुमला पार्टी है, तो राजस्थान की जनता इनके ऊपर विश्वास नहीं करती है। जहां तक आप अभी बात कर रहे हैं ये सारे विषयों की, मैं कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी एक मुद्दाहीन पार्टी है, इनके पास में मुद्दे नहीं हैं चुनावी, इसलिए ये इस तरह की बातें करते हैं। और जिस पनौती शब्द की आप जिक्र कर रहे हो आज, ये पनौती शब्द तो कोई कांग्रेस पार्टी का दिया हुआ नहीं है।
जी,
ये पनौती शब्द तो ट्विटर हैंडल पर या एक्स हैंडल जो आजकल चल रहा है उसके ऊपर दो दिन तक इसका ट्रेंडिंग चलता रहा है।
हम्म।
वो कोई कांग्रेस पार्टी ने नहीं चलाया है, वो भारत की जनता ने चलाया है।
हम्म।
और जब आदरणीय राहुल गांधी जी जब मंच से जनसभा को संबोधित कर रहे थे तो नीचे से पब्लिक ने, जब ये नरेंद्र मोदी जी का जिक्र कर रहे थे तो नीचे से पब्लिक में से आवाज आई पनौती शब्द की, और उसके ऊपर अगर राहुल जी ने हंसी के रूप में कहा, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं कि prime minister has taken a jibe, तो Rahul Gandhi has taken a jibe, तो उसमें मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी को कोई बहुत बड़ी तकलीफ होनी चाहिए। और फिर चार दिन पहले ही देश के प्रधानमंत्री राहुल गांधी जी को मूर्खों का सरदार कहते हैं, तो वो प्रधानमंत्री के पद की गरिमा कहां गई? खुद ही आप गरिमा गिरा रहे हो। इससे पहले प्रधानमंत्री जी ने क्या क्या नहीं कहा, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हो या या फिर सोनिया गांधी जी हो, जर्सी गाय उन्होंने कहा, उन्होंने राहुल गांधी को बछड़ा कहा, ऐसी तमाम सारी चीजें, कांग्रेस की विधवा, पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड किसी महिला को कहा, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर सुपुर्नखा कह दिया रेणुका चौधरी जी को। तो ऐसा तो प्रधानमंत्री खुद अपने पद की गरिमा गिराते आए हैं, पार्लियामेंट के अंदर भी पार्लियामेंट के बाहर भी। तो पहले तो प्रधानमंत्री को खुद अपने पद की गरिमा का ध्यान रखना चाहिए और फिर भारतीय जनता पार्टी को ऐसे वक्तव्यों पर आपत्ति लेने का अधिकार होता है।
ठीक है, मैंने तो आपसे इसलिए सापरा साहब ये पूछा ना, देखिए आपकी प्रधानमंत्री ने कहा था पहले, ये बात ठीक है, मैं तो खुद कह रहा हूं, लेकिन उसके बाद कल से राहुल गांधी जी के बोलने के बाद जिस तरीके से पूरी कांग्रेस पार्टी उसी एक शब्द को जैसे पूरे विश्व में गूंजने गुंजाने में लगी हुई है, उसको उसको दूर दूर तक पहुंचाने में लगी हुई है, तो आप मेहनत कर रहे हैं ना उस पर।
अब जब प्रधानमंत्री जी ने मूर्खों का सरदार कहा था, मेरी बात पूरी होने दीजिए, मेरी बात मेरी बात तो पूरी होने दीजिए। हाँ, मैं उसी पे आ रहा हूं।
तो अब ये केवल इतनी सी बात नहीं रह गई भाई कि पब्लिक में से किसी ने कुछ कह दिया था, एक बात।
नहीं नहीं, हम कोई, अरे भाई, हम हमारे हमारे से, हाँ
और दूसरा, rahul gandhi हमेशा कहता है कि मुझे किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर्सनल प्रॉब्लम नहीं है। अब ये अब ये ये कोई व्यक्तिगत समस्या जैसा ही दिखाई दे रहा है, लेकिन
नहीं नहीं, हमारे से ज्यादा तो पब्लिक ने इसको एम्पलीफाई कर दिया है।
हम्म
जब प्रधानमंत्री जी ने मूर्खों का सरदार कहा तब तो उनको स्मृति ईरानी लगी या रविशंकर प्रसाद लगे उसको एम्पलीफाई करने के लिए, लेकिन ये तो एम्पलीफाई होके पब्लिक से कांग्रेस पार्टी के पास में आया है।
सही बात है।
हम इसको एम्पलीफाई नहीं कर रहे हैं, पब्लिक ऑलरेडी इसको कर चुकी है एम्पलीफाई। यानी ऐसा हो गया कि ये करे तो चमत्कार और हम करें तो गुनहगार। ऐसे मैं हजारों उदाहरण दे सकता हूं, लेकिन ये चुनावी मुद्दे नहीं है सौरभ जी, ये भी आपको बताना चाहूंगा। राजस्थान की जनता को इससे कोई लेना देना नहीं है कि प्रधानमंत्री मूर्खों का सरदार कहें या कोई और पनौती कहे इस चीजों का। राजस्थान की जनता को लेना देना नहीं है। जनता की अपनी समस्याएं हैं। जनता चाहती है कि बीजेपी और भारतीय जनता पार्टी जो है केंद्र के अंदर 10 साल से सरकार है, ये हम-, हमारे मुद्दों पर चर्चा करे। जो लोग बीजेपी के वोटर हैं वो चाहते हैं कि ये कांग्रेस की खामियां दिखाएं, लेकिन ये तो और ही कोई बातें करते हैं।